Hello student, आज हम आपको पढ़ाने आ रहे हैं ऑर्गेनिक chemistry का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो 11th class और 12th class दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। 11th class में मैकेनिज्म ऑफ ऑर्गेनिक chemistry में आता है और 12th class में आपको हेलो एल्केन हेलो एरीन में पढ़ने को मिलेगा। इस टॉपिक का नाम है SN1 and SN2 reaction। ठीक, आइए क्या होते हैं SN1 SN2 reaction, आइए जानते हैं। सुनिएगा, SN1 reaction की कुछ कंडीशंस होती हैं। देखिएगा, SN1 reaction की कुछ कंडीशंस होती हैं, पहले तो वो देख लीजिए। देखिए SN1 reaction क्या होती है, किसको कहते हैं, कैसे करते हैं। पहले तो समझिएगा S का मतलब क्या होता है। S का मतलब होता है सब्स्टिट्यूशन। सब्स्टिट्यूशन का मतलब कोई एक पार्ट रिमूव होगा, उसी की जगह पर दूसरा पार्ट जाकर जुड़ेगा। S का मीन सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन मतलब कुछ रिमूव होगा, उसकी जगह पर कुछ दूसरा सब्सटेंस जाकर जुड़ेगा। ठीक, N का मीन्स होता है न्यूक्लियोफाइल। क्या बोलते हैं इसको? न्यूक्लियोफाइल। न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियो का मीन्स न्यूक्लियस और फाइल का मीन्स लविंग, जो न्यूक्लियस को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। न्यूक्लियोफाइल्स का मतलब Nu minus, मतलब जो सब्स्टिट्यूशन होगा, जो रिमूव होगा और जो ऐड होगा वो नेगेटिव वाला पार्ट होगा। कोई नेगेटिव वाला पार्ट रिमूव होगा, उसी के जगह पर कोई दूसरा नेगेटिव वाला पार्ट जाकर जुड़ेगा। ठीक, और वन का मीन्स होगा फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन। ये क्या होगी? फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन। अब फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन को समझने के लिए आपको 12th class का एक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, जिसका नाम है केमिकल काइनेटिक्स। तो केमिकल काइनेटिक्स में फर्स्ट ऑर्डर के बारे में बताया था। फर्स्ट ऑर्डर क्या होती है? जैसे मान लीजिए हमारे पास dx upon dt को हम लोग कहते हैं rate of reaction. Rate of reaction, rate of reaction alkyl halide and nucleophile दोनों के कंसंट्रेशन पर डिपेंड ना करें। बॉक्स का मीन्स होता है एक्टिव मास या फिर कंसंट्रेशन। ठीक, तो dx upon dt यानी जो रेट ऑफ रिएक्शन है एल्किल हैलाइड के कंसंट्रेशन पर और न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन दोनों पर डिपेंड ना करें। जब रेट ऑफ रिएक्शन केवल एल्किल हैलाइड के कंसंट्रेशन डिपेंड करता है, न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन डिपेंड नहीं करता है, तो हम उसे कहते हैं फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। जैसे दो रिएक्टेंट है हमारे पास, जैसे मान लो न्यूक्लियोफाइल को हम डबल करें और रेट भी डबल हो जाए, एल्किल हैलाइड का कंसंट्रेशन डबल करें तो भी रेट डबल हो जाए, तो ये हमारी सेकेंड ऑर्डर की रिएक्शन हो जाएगी।
बट यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन जो है केवल एल्किल हैलाइड के कंसंट्रेशन डिपेंड करता है, न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन डिपेंड नहीं करता है। न्यूक्लियोफाइल को 2 टाइम्स करें, 3 टाइम्स करें, 4 टाइम्स करें, पावर 0 तो पूरी की वैल्यू हो जाएगी 1। यानी न्यूक्लियोफाइल का कंसंट्रेशन चाहे जितना भी इंक्रीज करें बट रेट पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, इसलिए न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन रेट डिपेंड ना करें। बट एल्किल हैलाइड की कंसंट्रेशन की पावर कितनी है 1। अगर इसको हम डबल करेंगे तो रेट डबल, इसको ट्रिपल करेंगे रेट ट्रिपल, इसको एन टाइम्स करेंगे तो रेट भी एन टाइम्स। तो कहने का मतलब है जब rate of reaction only alkyl halide की कंसंट्रेशन डिपेंड करती है, न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन डिपेंड नहीं करती है, ऐसी रिएक्शन को हम लोग कहते हैं क्या, फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन। ऐसी रिएक्शन को क्या कहते हैं, फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन। तो यहां पर क्या होगा, जो रेट होगी रिएक्शन की, जो रेट होगी केवल एल्किल हैलाइड की कंसंट्रेशन डिपेंड होगी। अच्छा, SN1 reaction जो है इसकी जब हम लोग मैकेनिज्म पढ़ते हैं, SN1 reaction की जब हम लोग मैकेनिज्म पढ़ते हैं तो ये मैकेनिज्म जो है दो स्टेप में होती है। फर्स्ट स्टेप इसका स्लो होता है जिसमें एल्किल हैलाइड के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है। जब एल्किल हैलाइड के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है बहुत ही स्लो स्टेप होती है। दूसरी स्टेप में जो हमारा कार्बोकैटायन बनेगा, मतलब एल्किल हैलाइड का एक्स रिमूव होने के बाद जो रिमेनिंग पार्ट होगा उसको हम लोग कार्बोकैटायन बोलेंगे। कार्बोकैटायन पे जब कोई न्यूक्लियोफाइल जाकर अटैक करेगा तो ये रिएक्शन बहुत ही फास्ट होगी। तो ये जो SN1 reaction है इसकी मैकेनिज्म दो स्टेप में कंप्लीट होती है। फर्स्ट स्टेप में एल्किल हैलाइड के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है और एक न्यूक्लियोफाइल रिमूव होता है, ये रिएक्शन बहुत ही स्लो होती है। दूसरी स्टेप में इसके ब्रेक होने पे जो कार्बोकैटायन बनता है उसी पर जाकर न्यूक्लियोफाइल हमारा अटैक करता है, ठीक, ये रिएक्शन बहुत ही फास्ट होती है। तो यहाँ पर रिएक्शन जो है दो स्टेप में हो रही है। अब दो स्टेप में होने की वजह से इस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं कॉम्प्लेक्स रिएक्शन। अब कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है बट अगर रिएक्शन की रेट डिटरमाइन की जाए, रिएक्शन की वेलोसिटी यानी रेट डिटरमाइन की जाए, तो रेट डिटरमाइनिंग जो स्टेप होता है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप जो होता है वो स्लो स्टेप, यानी किसी भी रिएक्शन में अगर हमको रेट डिटरमाइन करनी है कि रिएक्शन की रेट क्या है, तो हम स्लो वाले स्टेप में रिएक्टेंट के कितने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व हैं ये देखते हैं। स्लो वाली स्टेप में रिएक्टेंट के जितने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व होंगे वही रिएक्शन की रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगी। हम लोग रेट डिटरमाइनिंग स्टेप सेकंड को नहीं कहते हैं। तो हमारी ये रिएक्शन जो है दो स्टेप में कंप्लीट होती है, बट स्लो वाली स्टेप में जब रिएक्टेंट का 1 मोल ही इन्वॉल्व होता है, स्लो वाली स्टेप में जब रिएक्टेंट का 1 मोल ही इन्वॉल्व होता है, ऐसी रिएक्शन को हम लोग कहते हैं यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन, यानी हम इस रिएक्शन को यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन कहते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो हमारा ये कहना गलत है, क्योंकि जो रिएक्शन मल्टी स्टेप में होती है, दो या दो से अधिक स्टेप में होती है, हम उसे कॉम्प्लेक्स रिएक्शन कहते हैं, और जो भी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन होती है हम उसे मॉलिक्यूलर रिएक्शन यानी यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन नहीं कह सकते हैं, क्योंकि कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का मतलब ही होता है दो या दो से अधिक स्टेप में होने वाली रिएक्शन। अब जो रिएक्शन दो या दो से अधिक स्टेप में हो रही है वो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन, और कॉम्प्लेक्स रिएक्शन को हम यूनिमॉलिक्यूलर क्यों कहेंगे? यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन तो वो होती है जिसमें हम लोग एक ही स्टेप में रिएक्शन को कंप्लीट कर देते हैं। दूसरी बात, इस रिएक्शन में जो हम लोग सॉल्वेंट यूज करते हैं वो सॉल्वेंट जो होगा पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हैं, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हैं। अब पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट क्या होते हैं? ये हमारे एसिटिक एसिड हो सकता है या फिर एथिल अल्कोहल यानी कोई भी अल्कोहल हो सकता है, या कोई भी वाटर, ईथर, क्लोरोफॉर्म वगैरह वगैरह। इन सभी का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट इसका होता है लगभग 5 के आसपास, इसका 15 होता है और इसका 81.5 या लगभग 18 के आसपास होता है। अब ये डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है? एल्किल हैलाइड में जो हैलोजन और एल्किल ग्रुप के बीच रिपल्सन लगता है, इनके आयंस के बीच, सॉरी एल्किल हैलाइड में, सुनिएगा, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है? एल्किल हैलाइड में हैलोजन पे पार्शियल नेगेटिव आता है और इस पर पार्शियल पॉजिटिव आता है। पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव के बीच जो अट्रैक्शन लगता है, जिसकी वजह से एल्किल ग्रुप और हैलोजन एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, इस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हम डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का यूज करते हैं, यानी किसी सॉल्वेंट का यूज करते हैं। जिस सॉल्वेंट का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट जितना ज्यादा होता है वो उतना ही अच्छा सॉल्वेंट होता है, और इसका काम होता है एल्किल हैलाइड के बीच जो अट्रैक्शन लगता है आयंस के बीच, उस आयंस को वीक कर देता है, कमजोर कर देता है, जिससे आयन इजीली अलग हो जाते हैं और आसानी से हैलोजन अलग हो जाता है और आसानी से दूसरा न्यूक्लियोफाइल जाकर जुड़ जाता है। अगर हम लोग कोई पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट नहीं लेंगे तो भी रिएक्शन होगी, बट इनकी वजह से रिएक्शन थोड़ी जल्दी हो जाती है। दूसरी बात, अगर हम बात करें देखिए अगर हम बात करें कि वाटर का जो OH माइनस है वो तो जाकर जुड़ जाएगा और इसका जो H plus बचेगा, वाटर के टूटने पर OH माइनस मिलता है जो न्यूक्लियोफाइल जाकर जुड़ता है, और H plus अलग होता है जिसको हम लोग प्रोटॉन कहते हैं। इसीलिए हम लोग वाटर को पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट, पोलर इसलिए क्योंकि प्लस माइनस टूटा तो पोलर हो गया, वाटर सॉल्वेंट है तो पोलर और सॉल्वेंट, प्रोटिक इसलिए बोलते हैं क्योंकि इससे हमें एक प्रोटॉन मिलता है, इसलिए प्रोटॉन की वजह से इसको नाम देते हैं पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट। अब बात आती है न्यूक्लियोफाइल तो जाकर के कार्बोकैटायन पे जुड़ जाएगा बट इसका H positive बच जाएगा। अब इस H positive का काम क्या होगा, देखिए एल्किल हैलाइड के ब्रेक होने पर जो X minus remove होगा वो देखेगा कि हमारी जगह पर कोई दूसरा न्यूक्लियोफाइल जाकर जुड़ रहा है, तो हमें उसे जाने से रोकना पड़ेगा क्योंकि हमारी जगह कोई दूसरा ले ले रहा है। तो X minus देखता है कि हमारी जगह पे कोई दूसरा न्यूक्लियोफाइल जाकर जुड़ रहा है, तो ये वापस आकर यहां जुड़ना चाहता है। लेकिन X minus और Nu minus जो नया जुड़ा है, इन दोनों के बीच H plus आ जाता है जो प्रोटिक सॉल्वेंट होता है। तो ये प्रोटिक सॉल्वेंट का जो प्रोटॉन होता है वो X minus को अपने साथ कंबाइन कर लेता है और बना लेता है HX। अब HX की वजह से X minus वापस जाकर अपनी पुरानी पोजीशन पे जुड़ नहीं पाता है और हमारा जो नया न्यूक्लियोफाइल है जुड़ जाता है, जिसकी वजह से कंपाउंड काफी समय तक स्टेबल बना रहता है। अगर X minus देखेगा कि हमारी जगह वो आ गया तो वापस आके इसको रिप्लेस करना चाहेगा, तो हमारा जो कंपाउंड बना स्टेबल नहीं, वापस से रीजनरेट होकर वही कंपाउंड बन जाएगा जो पहले था। इसलिए उसको रोकने के लिए जो प्रोटॉन है वो पुराने वाले न्यूक्लियोफाइल को अपने साथ कंबाइन करके एक न्यू प्रोडक्ट बना लेता है, ठीक है ना, जिससे हमको स्टेबल कंपाउंड मिलता है। क्लियर? फिर सुनिएगा, SN1 में S को बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन, प्रतिस्थापन, जिसकी वजह से कुछ हटेगा और कुछ जुड़ेगा। N का मतलब न्यूक्लियोफाइल, यानी कोई माइनस वाला ही हटेगा और माइनस वाला ही जाकर जुड़ेगा। 1 का मतलब होता है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, मतलब इस रिएक्शन में दो रिएक्टेंट होंगे, एक एल्किल हैलाइड होगा, दूसरा न्यूक्लियोफाइल। एल्किल हैलाइड के कंसंट्रेशन पर रेट डिपेंड करें, वन न्यूक्लियोफाइल के कंसंट्रेशन पर रेट डिपेंड ना करें। ऐसी रिएक्शन को हम लोग कहते हैं क्या, SN1 reaction. अब ये रिएक्शन जो है इसकी मैकेनिज्म करने पर ये दो स्टेप में कंप्लीट होती है। इसकी एक स्टेप बहुत ही स्लो होती है जिसको हम रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कहते हैं, दूसरी स्टेप फास्ट होती है जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप नहीं। तो रिएक्शन तो दो स्टेप में हो रही है बट रेट डिटरमाइनिंग एक ही स्टेप होती है, स्लो वाली। तो स्लो वाले स्टेप में अगर रिएक्टेंट का 1 मोल इन्वॉल्व होता है तो इसलिए हम लोग इसको कहते हैं यूनिमोलिकुलर रिएक्शन। क्लियर?
अब देखा जाए तो यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन इसको कहना गलत है, क्योंकि ये रिएक्शन दो स्टेप में हो रही है, इसलिए हम लोग इसको यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन नहीं कह सकते हैं, ठीक। और पुराने कुछ साइंटिस्ट तो बोल के गए हैं यूनिमॉलिक्यूलर, तो अब हम इसको चेंज क्या करें, इसलिए वो जैसा चल रहा है चलने दो। सॉल्वेंट क्या होता है, इस रिएक्शन में हमें कोई ना कोई सॉल्वेंट लेना पड़ता है। सॉल्वेंट हमेशा पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हैं, क्योंकि सॉल्वेंट का काम होता है आयंस के बीच लगने वाले अट्रैक्शन फोर्स को कमजोर कर देना, जिससे आयन आसानी से ब्रेक हो जाते हैं। पुराना न्यूक्लियोफाइल यानी हैलोजन अलग हो जाता है, उसके बाद दूसरा न्यूक्लियोफाइल आसानी से आगे जुड़ जाएगा, क्योंकि कार्बोकैटायन में प्लस होता है, न्यूक्लियोफाइल में माइनस होता है, प्लस माइनस जुड़ के आपस में कंपाउंड बना लेते हैं, एक स्टेबल कंपाउंड। अब इस पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट से जो प्रोटॉन अलग होता है, इस प्रोटॉन का काम होता है पुराने वाले न्यूक्लियोफाइल के साथ कंबाइंड होकर के कोई ना कोई प्रोडक्ट बना लेता है, ठीक, HCl, HBr, HI, H2O, ammonia, इस टाइप से। तो जिससे हमारा जो कंपाउंड बनता है वो काफी समय तक स्टेबल रहता है, यानी एक स्टेबल कंपाउंड बनता है, ठीक। आइए देखते हैं अब हम लोग ये रिएक्शन कैसे होती है। सुनिएगा, इस रिएक्शन में हमने एक एल्काइल हैलाइड ले लिया CX, X का मीन्स FCl, BrI कुछ भी ले सकते हैं, तो हमने X के प्लेस पर ले लिया Cl, क्या ले लिया Cl। अब देखिएगा यहां पर अगर हम इसको OH माइनस से रिएक्ट कराएं, अब OH माइनस कहां से आएगा, फ्रॉम H2O। H2O जब H plus और OH माइनस में ब्रेक होगा, ठीक, तो उसी से ये जो नया न्यूक्लियोफाइल है ये आकर यहां जुड़ेगा और ये पुराना न्यूक्लियोफाइल यहां से रिमूव होगा। तो बॉन्ड ब्रेक हो गया, इधर माइनस आएगा, इधर क्या आएगा प्लस, तो R R R carbon पर प्लस आएगा, इस प्लस पर ये माइनस वाला जाकर अटैक करेगा, तो कार्बन प्लस से एक नया न्यूक्लियोफाइल Nu minus, जिसकी जगह हमने OH लिया है, ये जुड़ जाएगा और हमारा Cl minus अलग हो जाएगा। अब ये रिएक्शन कैसे होगी आइए बताते हैं। तो देखिएगा, फर्स्ट स्टेप में, स्टेप फर्स्ट में ये जो हमारा फर्स्ट स्टेप में ये जो हमारा एल्किल हैलाइड है, फर्स्ट स्टेप में ये जो हमारा एल्किल हैलाइड है, कार्बन और Cl के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा, तो भैया Cl पे आएगा माइनस और R R R C plus, carbon पे प्लस लग जाए, इसको कहते हैं कार्बोकैटायन।
अब आपको हम बता रहे हैं, पहली बात तो ये जो SN1 reaction होती है वो 3 डिग्री एल्किल हैलाइड में ही होती है। अब इसके पीछे रीजन क्या है, डिग्री का मतलब होता है नंबर ऑफ एल्किल ग्रुप, जिसमें जितने ज्यादा एल्किल समूह लगे होते हैं एल्किल ग्रुप, वो कंपाउंड उतना ही ज्यादा स्टेबल होता है। तो 3 डिग्री का मतलब जिसमें 3 एल्किल ग्रुप लगे, तो देखो यहाँ पे 3 एल्किल ग्रुप लगे हैं, तो ये वाला कार्बोकैटायन जो होता है वो मोर स्टेबल होता है, इसलिए SN1 reaction में हम लोग 3 डिग्री लेते हैं। ठीक, 3 डिग्री कार्बोकैटायन जो होता है वो मोर स्टेबल होता है, इसलिए हम लोग SN1 reaction को 3 डिग्री एल्किल हैलाइड में ही कराते हैं, क्योंकि जितना ज्यादा स्टेबल कंपाउंड बने हमारे लिए उतना ही अच्छा होता है। बात करेंगे हम लोग सेकेंड स्टेप की। अच्छा, ये स्टेप जो है बहुत ही स्लो स्टेप होती है। ठीक, एल्किल हैलाइड का कार्बोकैटायन और हेलोजन में ब्रेक होना ये बहुत ही स्लो प्रोसेस होता है, तो रिएक्शन बहुत ही स्लो होती है, और इसी को हम लोग कह सकते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। ठीक, अब हमारा ये जो सेकंड स्टेप है उसमें ये जो कार्बोकैटायन बना है कार्बन प्लस, इस कार्बोकैटायन पे वाटर से जो हमारा OH माइनस मिलेगा फ्रॉम वाटर, वाटर से जो हमारा OH माइनस मिलेगा, नया न्यूक्लियोफाइल जो मिलेगा वो आकर इसी पर अटैक करेगा, तो R R R और OH माइनस, तो अपने पास जो कंपाउंड बनेगा 3 डिग्री अल्कोहल बनेगा। क्या बनेगा? 3 degree alcohol. तो हमने ये देखा ये वाली जो स्टेप होती है आपको बता दें ये आपकी फास्ट स्टेप, क्योंकि प्लस माइनस में ये आयंस हैं, इनके बीच अट्रैक्शन लगेगा, बहुत स्पीड में नेगेटिव वाला पॉजिटिव अट्रैक्ट होगी, तुरंत कंपाउंड बना लेगा। और ये जो कंपाउंड बना है मोर स्टेबल है, क्योंकि 3 degree alkyl group more stable होगा। क्यों? क्योंकि alkyl group electron donating group होते हैं, तो ये एल्किल ग्रुप इसको कार्बन को इलेक्ट्रॉन देंगे। अब कार्बन को जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स पाने के लिए उतना कम रिएक्ट करेगा, और जो जितना कम रिएक्ट करेगा वो एक जगह स्टेबल बना रहेगा, जो एक जगह स्टेबल बना रहेगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। इसलिए 3 डिग्री कार्बोनियम आयन या 3 डिग्री अल्कोहल, 3 डिग्री अल्कोहल, ये मोर स्टेबल कंपाउंड होते हैं। क्लियर हो गया? कोई दिक्कत? क्या हुआ है? किसी भी एल्किल हैलाइड की रिएक्शन किसी भी न्यूक्लियोफाइल या पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट से कराते हैं। किससे कराते हैं? पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट से कराते हैं। तो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट, प्रोटिक का मतलब जैसे प्रोटॉन निकले, पोलर का मतलब जो प्लस माइनस टूटे, और सॉल्वेंट मतलब कोई लिक्विड हो, ठीक, जो रिएक्ट करे। तो पोलर का मीन्स प्लस माइनस, प्रोटिक का मतलब जैसे प्रोटॉन मिले और सॉल्वेंट का मतलब लिक्विड। तो देखो वाटर से अच्छा पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट क्या होगा, पोलर भी है, प्रोटॉन भी दे रहा है और सॉल्वेंट तो सबसे अच्छा है क्योंकि इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट सबसे ज्यादा होता है। तो हमने एल्किल हैलाइड लेकर रिएक्ट करा दिया उसको वाटर से। वाटर से जो OH माइनस मिलेगा वो एक न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा। एल्किल हैलाइड में कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड टूटेगा, सिल्वर माइनस आएगा, कार्बन प्लस आएगा, तो ये हमारा एल्कोहल बन जाएगा और पुराना जो न्यूक्लियोफाइल है वो रिमूव हो जाएगा। यानी एक न्यूक्लियोफाइल रिमूव हो गया और दूसरा न्यूक्लियोफाइल जाकर जुड़ गया। अगर हम बात करें 1 डिग्री एल्किल हैलाइड की, सुनिएगा, 1 डिग्री एल्किल हैलाइड की, तो 1 डिग्री हैलाइड में ये रिएक्शन मान लो हो भी जाती, समझिएगा, लेकिन 1 डिग्री एल्किल हैलाइड में रिएक्शन होने के बाद ये जो हमारा कंपाउंड बनता है बहुत ही लीस्ट स्टेबल होता है, क्योंकि जितने कम एल्किल ग्रुप उतने कम इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, जितने कम इलेक्ट्रॉन मिलेंगे उतना ज्यादा रिएक्ट करेगा, जितना ज्यादा रिएक्ट करेगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही कम होगी। इसलिए ध्यान रखें, कभी भी कोई भी कंपाउंड बनाएं तो पूरी कोशिश कीजिएगा कि कंपाउंड आपका ज्यादा से ज्यादा स्टेबल हो। क्लियर? यही chemistry का फंडा है, इसको नोट करिए। फिर हम आपको SN2 reaction बताने जा रहे हैं। देखिए अब हम बात करते हैं SN2 reaction की। SN2 reaction क्या होगा? S का मतलब सब्स्टिट्यूशन, वही कुछ रिमूव होगा उसकी जगह कुछ जाकर के ऐड होगा। N का मतलब न्यूक्लियोफाइल, मतलब माइनस वाला ही रिमूव होगा और माइनस वाला ही ऐड होगा। 2 का मतलब सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, यानी यहां पे क्या होगा, जो रेट ऑफ रिएक्शन होगी, जो रेट ऑफ रिएक्शन होगी वो एल्किल हैलाइड और न्यूक्लियोफाइल दोनों की कंसंट्रेशन डिपेंड करेगी। इनको डबल करेंगे तो रेट डबल, इनको ट्रिपल करेंगे रेट ट्रिपल, इनको 4 टाइम करेंगे रेट 4 टाइम, इनको एन टाइम इंक्रीज करेंगे तो रेट भी एन टाइम्स। मतलब दोनों में किसी भी एक को बदल दें या दोनों के ही चेंज करें, दोनों का कंसंट्रेशन इंक्रीज करें या डिक्रीज करें, रेट पर फर्क पड़ेगा। तो जब rate of reaction alkyl halide और न्यूक्लियोफाइल दोनों के कंसंट्रेशन डिपेंड करते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं क्या, SN2 reaction. ठीक है ना। When rate of reaction depends both concentration of alkyl halide and nucleophile called as SN2 reaction. SN2 reaction में जो एल्किल हैलाइड लेते हैं वो 1 डिग्री लेते हैं। कैसा लेते हैं? 1 डिग्री। कैसा लेते हैं? 1 degree alkyl halide. कैसा? 1 डिग्री एल्किल हैलाइड, बोल रहा है ना, मतलब 1 डिग्री एल्किल हैलाइड। ठीक। अब देखिएगा इस 1 डिग्री एल्किल हैलाइड में क्या होगा, कोई भी न्यूक्लियोफाइल जाएगा इस पर अटैक करेगा। और इसमें जो सॉल्वेंट लेते हैं वो नॉन प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हैं, नॉन प्रोटिक, वहां पर प्रोटिक सॉल्वेंट, यहां पर नॉन प्रोटिक सॉल्वेंट। अब क्या होगा देखिएगा, यहां से कार्बन और हैलोजन के बीच का बॉन्ड टूटेगा, फिर दुनिया आती है एक्स पर माइनस आता है, क्योंकि एक्स का मतलब होता है FCl, Br और I। इनकी वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन, 7। ये अपना ऑक्टेट पूरा करने 1 इलेक्ट्रॉन गेन करेंगे, तो इन सब पर कैसा आएगा, 1 माइनस, और जिस पर माइनस आता है उधर ही बॉन्ड ब्रेक होगा, तो यहाँ पर माइनस आएगा, यहाँ पर प्लस, तो यहाँ पे माइनस आएगा, यहाँ पर प्लस आएगा, न्यूक्लियोफाइल पे माइनस आएगा। यहाँ पे क्या होता है, इधर से न्यूक्लियोफाइल अलग हो रहा होता है, इधर से न्यूक्लियोफाइल जाकर ऐड हो रहा होता है, ठीक ना। तो ये ढंग से ब्रेक हो पाता है ना ही ये ऐड हो पाता है, क्योंकि दोनों के बीच में लगता है रिपल्सन। क्या लगता है, रिपल्सन। तो अब ये न्यूक्लियोफाइल सामने से जाकर अटैक नहीं कर पाएगा, तो हम लोग इसको बैक साइड से अटैक करेंगे। उसके लिए देखिए क्या करेंगे, उसके लिए क्या करेंगे, हम इस एल्किल हैलाइड को देखो कैसे बनाएंगे, देखिएगा बहुत अच्छे से। यहां पर एल्किल हैलाइड जो है हम इसको ऐसे बनाएंगे, कार्बन, ये H, ये H, ये R और ये तुम्हारा X हो गया। इस पर न्यूक्लियोफाइल, इस पर कोई न्यूक्लियोफाइल हम OH माइनस ही लेते हैं, ठीक। यहां पर बॉन्ड की ब्रेकिंग होगी भैया, ये इधर पे माइनस लाएगा अपने ऊपर, ये प्लस लाएगा, इधर से अलग होगा, इधर जुड़ेगा, तो दोनों पे रिपल्सन लगेगा, रिपल्सन की वजह से सामने से जुड़ नहीं पाएगा, तो ये बॉन्ड इधर ब्रेक होगा, इधर माइनस आएगा, तो ये जाकर पीछे से अटैक करेगा। यानी यहां पर कुछ इस तरह का फिनोमिना देखने को मिलेगा। यहां पर इधर से x अलग हो रहा होगा, ठीक, और इधर से ये तुम्हारा जाकर जुड़ रहा होगा, इधर से x अलग हो रहा होगा, इधर से बैक साइड से ये OH जुड़ रहा होगा, दोनों आपस में मिलकर एक ट्रांजिशन स्टेट बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ट्रांजिशन स्टेट बनाते हैं, ठीक। कार्बन की वैलेंसी होती है 4, एक इधर बॉन्ड बनने लगा, एक इधर बॉन्ड बना था, एक इधर एक नया बॉन्ड बनने लगे, तो कार्बन जो है वो अपनी पेंटावैलेंट स्टेट में आ जाता है। किसमें? पेंटावैलेंट स्टेट में। और कार्बन की वैलेंसी होती है 4, तो कार्बन 4 से ज्यादा वैलेंसी एग्जिस्ट नहीं करता है। तो जब कार्बन अपनी पेंटावैलेंट स्टेट में आता है तो ये अपने आप को अनस्टेबल महसूस करता है, तो अपने आप को अनस्टेबल महसूस करता है, तो ये अपने आप को स्टेबल बनाने के लिए फटाक से बॉन्ड तोड़ के अलग ही कर देता है। और फाइनली हमारे पास X minus अलग होता हुआ दिखा और इधर से OH जुड़ता हुआ दिखा।
ठीक, ये हमारा 1 डिग्री अल्कोहल बन गया, 1 डिग्री अल्कोहल। तो हमारी जो SN2 reaction है उसमें न्यूक्लियोफाइल जो है वो सामने से अटैक नहीं कर पाता है, क्योंकि माइनस माइनस रिपल्सन, तो ये बैक साइड से जाकर अटैक करता है। तो हमारा जो कंपाउंड बनता है इनवर्स कंपाउंड बनता है। यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल आगे था, जो प्रोडक्ट नया बना उसमें न्यूक्लियोफाइल पीछे, तो हम लोग ऐसे कंपाउंड में इन्वर्सन कंपाउंड भी कह सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि आखिर SN2 reaction 1 degree alkyl halide में क्यों होती है और 3 डिग्री में नहीं होती क्यों। पहले तो आप समझ लीजिए क्या हुआ था, न्यूक्लियोफाइल सामने से अटैक कर नहीं पाया तो रिपल्सन लगा था, इसलिए इसको बैक साइड से अटैक करना पड़ा। इतनी बात समझ आ गई तभी हम आगे की बात आपको समझा पाएंगे। ठीक, न्यूक्लियोफाइल सामने से अटैक करेगा, रिपल्सन लगेगा, दूर भागेगा, तो ढूंढता है कि पीछे से जाकर अटैक करे, तो ये पीछे से जाकर अटैक करता है और रिएक्शन हो जाती है। अब बताते हैं 3 डिग्री अल्किल हैलाइड में रिएक्शन क्यों नहीं होती है। ठीक, सपोज that, देखिए कार्बन में हमने एक बार 3 एल्किल ग्रुप लगाए, एक बार कार्बन में मैंने 2 एल्किल ग्रुप लगाए, एक बार हमने कार्बन में सिर्फ एक एल्किल ग्रुप लगाया। इसमें तो हमने देखा कि रिएक्शन हो गई थी, इसमें तो रिएक्शन हो गई है, कोई बात ही नहीं। देखिए 3 डिग्री में क्यों नहीं हो पाती है। मान लीजिए हम एल्किल ग्रुप C2H5 लेते हैं, क्या लेते हैं, C2H5, और हमने यहां पर हेलोजन को जोड़ दिया, X को, किसको जोड़ दिया, हेलोजन को, X को। अब अगर हम सोचें कि न्यूक्लियोफाइल इस पर जुड़ जाए, तो हमने बताया था इसका ब्रेक होना और इसका ऐड होना साइमल्टेनियसली होता है। ये अलग हो रहा होता है, ये जुड़ रहा होता है, दोनों एक साथ होते हैं साइमल्टेनियसली होती है। बट यहाँ पे माइनस आता है तो माइनस से रिपल्सन, तो सामने से तो जुड़ नहीं पाएगा, तो ये बैक साइड से जाकर जुड़ेगा। ठीक, अब बैक साइड से जुड़ेगा तो देखिएगा C2H5 को हम ब्रेक करे ले रहे हैं, ये C2H5 हो गया, ये तुम्हारा एक C2H5 हो गया। इस वाले को ब्रेक कर लो, एक H यहां, एक H यहां, एक इधर, एक इधर और एक इधर। इसको भी ब्रेक कर लो, एक H इधर, एक H इधर, एक H इधर, एक H इधर और एक H इधर। अब होगा क्या, सामने से तो न्यूक्लियोफाइल अटैक नहीं कर पाएगा तो ये बैक साइड से आएगा, लेकिन अभी ढूंढेगा लोग यहाँ तो जगह ही नहीं घुसने की, इधर से भी बंद, इधर से भी बंद, इधर से भी बंद, इधर से भी बंद, यहाँ से भी बंद, हर तरफ से रास्ता ही बंद। तो न्यूक्लियोफाइल जब बैक साइड से अटैक करने आएगा तो जो 3 डिग्री एल्किल हैलाइड होगा, जो 3 डिग्री एल्किल हैलाइड होगा उसमें हिंड्रेंस बहुत ज्यादा होगा। कार्बन को एल्किल ग्रुप चार तरफ से सराउंड कर लेंगे, घेर लेंगे, जिसकी वजह से न्यूक्लियोफाइल को अटैक करने की जगह ही नहीं मिलेगी। इसलिए 3 डिग्री एल्किल हैलाइड में रिएक्शन नहीं होगी। अगर यहीं पे 1 डिग्री या 2 डिग्री होता तो हिंड्रेंस बहुत कम, मान के चलते हैं यहाँ पर एक एल्किल ग्रुप ना होता, उसकी जगह H ही होता, 2 डिग्री होता तो इसको अटैक करने की जगह मिल जाती। एक एल्किल ग्रुप मान लो और कम होता, ठीक है ना, एक एल्किल ग्रुप और कम होता, इसकी जगह भी H होता तो भी इसको अटैक करने की जगह मिल जाती। बट 3 डिग्री में हिंड्रेंस बहुत अधिक होने के कारण SN2 reaction, sorry हाँ SN2 reaction 1 degree alkyl halide में नहीं हो पाती है, 1 डिग्री एल्किल हैलाइड में हो जाती है, सॉरी 3 डिग्री में नहीं होती है, 2 डिग्री में हो जाती है और कंपाउंड भी स्टेबल बनता है 1 डिग्री कंपेरिजन में, बट हिंड्रेंस वहां ज्यादा है तो थोड़ी देर में होती है। तो ईजिली जो रिएक्शन है वो 1 डिग्री एल्किल हैलाइड होती है, 3 डिग्री में होती ही नहीं है। क्लियर? आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। I hope आपको SN1 SN2 reaction काफी हद तक समझ में आई होगी। इसमें बहुत सारे एक्सेप्शनल केस भी होते हैं, उनके बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे, नहीं तो वीडियो लेक्चर हमारा बहुत ज्यादा ही बड़ा हो जाएगा। ठीक।